हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने सैमसंग के A51 को रूट कर सकते हो। तो जैसा कि देख सकते हैं मेरे पास है सैमसंग का A51 और इस मोबाइल फ़ोन को मैंने रूट किया है और यहाँ Magisk में आप देख सकते हो मोबाइल फ़ोन रूटेड है। तो इसके अंदर जो वर्जन इंस्टॉल है एंड्रॉयड वर्जन वो है 11। यहाँ पे आप देख सकते हो सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे इसका जो वर्जन है वो 11 है। तो एंड्रॉयड version 11 है और इस फ़ोन को मैंने रूट किया है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप अपने इस फ़ोन को कैसे रूट कर सकते हो। तो रूट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक करना होगा। तो बूट लोडर अनलॉक करना काफ़ी आसान है। आपने सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन को वाईफाई के साथ कनेक्ट कर लेना है। मोबाइल फ़ोन को वाईफाई के साथ कनेक्ट करने के बाद बैक आएँ और नीचे आ जाएं, अबाउट में चले जाएं और सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में चले जाएं। तो यहाँ पे बुलेट नंबर है, इसको पाँच बार तेज़ तेज़ से टैप करना है आपने। तो फिर बैक आ जाना है और फिर से बैक आना है और नीचे चले जाएं डेवलपर ऑप्शन में। तो यहाँ डेवलपर ऑप्शन है, इसको ओपन करें। तो यहाँ पे एक ऑप्शन होगा ओ ई एम अनलॉकिंग। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे मेरे ओ ई एम अनलॉक शो हो रहा है और ये ब्लैंक है, लेकिन आपके अगर ये ओ ई एम अनलॉकिंग शो नहीं होगा तो आप बैक आ जाएं। बैक आने के बाद आप चले जाएं जनरल मैनेजमेंट में और डेट एंड टाइम को सेलेक्ट करें। ऑटोमेटिक डेट एंड टाइम को अनचेक कर दें और सेट डेट पे जाएं। तो कुछ महीने पहले की डेट को सेट कर लें। सेट करने के बाद सारा कुछ क्लोज़ कर दें और तकरीबन पाँच से दस मिनट तक इंतज़ार करें। तो इंतज़ार करने के बाद दोबारा से आप जाएंगे सेटिंग्स में और नीचे आएंगे डेवलपर ऑप्शन में। तो यहाँ पे ओ ई एम अनलॉक का ऑप्शन आ जाएगा। तो ये ऑफ़ होगा, आपने इस ऑप्शन को ऑन कर लेना है। जैसा कि मेरा पहले से ऑन है, आपने इसे ऑन कर लेना है, ठीक है। ऑन करने के बाद नीचे यूएसबी डिबगिंग, इसको भी आपने ऑन कर लेना है। तो ये दोनों काम आपने लाजमी करने हैं। जैसे ही आप ये दोनों काम कर लोगे तो फिर आपने अपने मोबाइल फ़ोन को पावर ऑफ़ कर लेना है। मोबाइल फ़ोन को पावर ऑफ़ करने के बाद आपने वॉल्यूम अप और डाउन दोनों बटन्स को प्रेस करके रखना है और यूएसबी केबल को इंसर्ट कर देना है। और ये और ये यूएसबी केबल आपके लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होनी चाहिए। तो इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास तीन ऑप्शंस आएंगे, कंटिन्यू और डिवाइस अनलॉक मोड और कैंसल। हमने जाना है डिवाइस अनलॉक मोड में, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है वॉल्यूम अप को लॉन्ग प्रेस करके रखना है तो आपकी डिवाइस अनलॉक मोड में चली जाएगी। तो मैं वॉल्यूम अप को लॉन्ग प्रेस करके रखूँगा।
इस तरह से। तो यहाँ लिखा है लॉक बूट लोडर और ये इसलिए लिखा है क्योंकि मेरा बूट लोडर पहले से लॉक है। आपके यहाँ पे लिखा आएगा अनलॉक बूट लोडर। तो आपको बूट लोडर अनलॉक करने के लिए वॉल्यूम अप को लॉन्ग प्रेस कर करना होगा तो आपका बूट लोडर अनलॉक हो जाएगा। तो मेरा पहले से बूट लोडर अनलॉक है तो मैं नो करूँगा, यानी कि मैं वॉल्यूम डाउन प्रेस करूँगा। और आपके फ़ोन का बूट लोडर लॉक होगा, इसलिए आपने उसे अनलॉक करने के लिए वॉल्यूम अप को प्रेस करना है। तो मैं नो करूँगा, मेरा पहले से अनलॉक है तो मैं वॉल्यूम डाउन के बटन को प्रेस करूँगा। तो जैसे ही आप बूट लोडर अनलॉक करोगे आपके पास ये वाला ऑप्शन आएगा। इसे पावर बटन दबा के कंटिन्यू कर देना है। तो बूट लोडर अनलॉक करने के बाद आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो एक बार रीसेट हो जाएगा पूरी तरह से। तो रीसेट होने के बाद आपका मोबाइल फ़ोन ऑन होगा तकरीबन पाँच से दस मिनट के बाद। तो तब तक के लिए आपने इंतज़ार करना है। तो जैसे ही मोबाइल फ़ोन आपका ऑन होगा आपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग कर लेनी है। सेटिंग करके आपने अपने मोबाइल फ़ोन को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद एक बार फिर से आपने अपने मोबाइल फ़ोन को वाईफाई के साथ कनेक्ट करना है। मोबाइल फ़ोन को वाईफाई के साथ कनेक्ट करने के बाद बैक आ जाएं, फिर से बैक आएँ और बिल्कुल उसी तरह आपने अबाउट में चले जाना है, फिर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में चले जाना है, बुलेट नंबर को पाँच बार तेज़ तेज़ से टैप करना है, फिर बैक आना है, फिर से बैक आना है और नीचे चले जाएंगे डेवलपर ऑप्शन में। तो यहाँ पे देख सकते हैं ओ ई एम अनलॉक का ऑप्शन शो हो रहा है, लेकिन ये ब्लैंक है। और अगर आपके अभी भी ओ ई एम का अनलॉक ऑप्शन शो नहीं हो रहा तो आपने फिर से बिल्कुल वैसे ही जनरल मैनेजमेंट में जाकर डेट एंड टाइम में जाकर सेट डेट और कुछ महीने पहले की डेट को सेट करके डन कर देना है और सारा कुछ क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ करने के बाद आपने दोबारा से जाना है सेटिंग्स में। तो तकरीबन पाँच मिनट का इंतज़ार करने के बाद आपने सेटिंग्स में जाना है। डेवलपर ऑप्शन में जाएंगे तो आपके पास बिल्कुल इस तरह से ओ ई एम अनलॉक का ऑप्शन आ जाएगा जो कि ब्लैंक होगा। उसके बाद आपने यू एस बी डिबगिंग इसको भी ऑन कर लेना है। तो ये दोनों ऑप्शंस आपने चेक कर लेने हैं और ये दोनों ऑप्शन चेक करने के बाद आपके फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक हो चुका है। तो अब हमें इसकी रूट फाइल डाउनलोड करनी है। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे कुछ फाइल्स हैं जो कि मैंने डाउनलोड की हैं और ये मेथड आपके Android 11 version में काम करेगा। और एक आपको T W R P file download करनी है, एक Odin, Magisk A P K और Magisk की फ़ाइल और डी एम वेरीफाई। इन सभी फाइल्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप एक ही बार में ये सारी की सारी फाइल्स डाउनलोड कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हमने Odin को राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद Odin को ओपन करना है।
ओपन करने के बाद यहाँ पे इसे ओके कर दें और ये आ गया हमारे पास Odin. तो यहाँ पे जाना है आपने एपी पे। एपी पे क्लिक करेंगे और एग्जैक्ट उसी लोकेशन पे चले जाएंगे जहाँ पे हमने ये फाइल्स डाउनलोड की हैं। तो मैंने डेस्कटॉप में की हैं। तो यहाँ पे ये आ गई T W R P file. तो ये T W R P file को डबल क्लिक करें और यहाँ पर अटैच कर दें, ठीक है। अटैच करने के बाद ऑप्शंस में जाएं और ऑटो रिबूट को अनचेक कर दें, वापस लॉग में आएँ। तो अब हम लेके जाएंगे अपने मोबाइल फ़ोन को डाउनलोड मोड में। तो इसके लिए आपने अपने मोबाइल फ़ोन को पावर ऑफ कर देना है। मोबाइल फ़ोन को पावर ऑफ करने के बाद आपने वॉल्यूम डाउन और अप बटन, दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है और यूएसबी केबल को इंसर्ट कर देना है। तो थोड़ी देर में आपके पास फिर से वो ऑप्शन आ जाएगा। तो अब हमने डाउनलोड मोड में लेके जाना है, हमने करना है कंटिन्यू। तो वॉल्यूम अप को प्रेस करके इस तरह से छोड़ देना है तो मोबाइल फ़ोन चला जाएगा डाउनलोड मोड में। तो अब हमारा फ़ोन डाउनलोड मोड में आ चुका है। तो मोबाइल फ़ोन हमारा कनेक्टेड है सॉफ्टवेयर के साथ। यहाँ सॉफ्टवेयर ने मोबाइल फ़ोन को डिटेक्ट कर भी लिया है। तो अब हम सिंपल स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे और ये जो रूट फाइल है हमारे फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगी, ये जो T W R P file है। तो यहाँ पे लिखा आ चुका है पास, तो इसका मतलब है फ़ाइल इंस्टॉल हो चुकी है। तो अब हमने यहाँ पे एक ट्रिक लगानी है जो कि मैं पहले आपको एक बार गाइड कर दूँ। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर वॉल्यूम डाउन और पावर बटन्स, दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है। तो थोड़ी ही देर में मोबाइल फ़ोन ऑफ हो जाएगा। तो जैसे ही आपका मोबाइल फ़ोन ऑफ होगा तो आपने दोनों बटन्स को फ़ौरन से छोड़कर वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस कर देना है। तो उसके बाद जब बूट लोडर अनलॉक लोगो होकर गुजरेगा तो आपने आ, पावर बटन को छोड़ देना है, लेकिन वॉल्यूम अप बटन को नहीं छोड़ना। तो देखिए मैं कैसे करता हूँ। रेडी स्टार्ट। तो अब फ़ोन यहाँ पर बंद होगा इस तरह से। फिर फ़ौरन से आपने इन दोनों बटन्स को दबा देना है। तो ये बूट लोडर अनलॉक का लोगो होकर जैसे ही गुजरेगा तो मैंने आ, पावर बटन को छोड़ दिया, ऐसे आपने भी पावर बटन को छोड़ देना, लेकिन वॉल्यूम अप को नहीं छोड़ना जब तक आपके पास ये टी डब्ल्यू आर पी वाला ऑप्शन नहीं आएगा। तो अब हम आ चुके हैं टी डब्ल्यू आर पी में। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले जाना है वाइप में और फॉर्मेट डाटा पे जाना है और यहाँ पे येस टाइप कर देना है। येस टाइप करने के बाद आपने एंटर कर देना है। तो अब हमारा फ़ोन एक बार रीसेट हो चुका है। हम आएंगे अब बैक।
फुल बैक आ जाएंगे। तो मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कर लेंगे अपने लैपटॉप के साथ। तो लैपटॉप में आ जाएंगे, इसे हमने कर देना है एग्ज़िट और बैक आ जाना है। बैक आने के बाद हमने यहाँ पे दो फाइल्स को ट्रांसफ़र करना है अपने मोबाइल फ़ोन में, एक डिसेबल डी एम वेरीफाई और एक Magisk के पी के Magisk की फ़ाइल, ठीक है। इन दोनों फाइल्स को कॉपी करना है और हमारा जो मोबाइल फ़ोन है वो हमारे लैपटॉप के साथ कनेक्टेड है, तो हम अपने मोबाइल फ़ोन में इसे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे एक एरर आएगा, अगर आपके हो सकता है कि ये एरर आए जैसे कि मेरे पास आया है, तो इसे ओके कर दें और बैक आ जाएं। तो अपने मोबाइल फ़ोन में आएँ, यहाँ रिबूट पे जाएं और, और यहाँ रिकवरी है इसे सेलेक्ट करें। तो मोबाइल फ़ोन एक बार आपका रिबूट होगा रिकवरी में, और हमने ऑलरेडी मोबाइल फ़ोन को रीसेट किया है। तो जैसे ही आपका मोबाइल फ़ोन रिबूट होगा रिकवरी में, मोबाइल फ़ोन कनेक्टेड है हमारे लैपटॉप के साथ, तो दोबारा से हम इसे ओपन करेंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे हमें इसकी इंटरनल स्टोरेज शो हो रही है। इसे ओपन करें और यहाँ टी डब्ल्यू आर पी वाले फोल्डर में ही इन दोनों फाइल्स को पेस्ट कर दें। तो ये दोनों फाइल हमने यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दी हैं। तो अब हम आ जाएंगे अपने मोबाइल फ़ोन में। तो यहाँ पे हम जाएंगे इंस्टॉल में और टी डब्ल्यू आर पी के नाम का फोल्डर होगा, इसे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने disable D M verify file जो ट्रांसफ़र की थी, हमने सबसे पहले इसे सेलेक्ट कर देना है और यहाँ से स्लाइड करके इनसे इसको इंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड कलर का एक एरर आएगा। तो अगर आपके ये फेल्ड वाला एरर आता है तो कोई बात नहीं, आपके मोबाइल फ़ोन में फ़ाइल ट्रांसफ़र हो चुकी है। इसमें ये एरर आता है, इसका कोई इतना, कोई इतनी बड़ी टेंशन नहीं है। तो अब हम जाएंगे बैक और उसके बाद हम फिर से बैक जाएंगे और वापस जाएंगे वाइप में और फॉर्मेट डाटा में जाएंगे। यहाँ पर टाइप करेंगे येस और एंटर कर देंगे। तो अब हमारा फ़ोन फिर से एक बार रीसेट होगा। तो यहाँ पे फिर से एक एरर आया है, कोई बात नहीं, आप फिर से बैक चले जाएं। फॉर्मेट करने के बाद हम जाएंगे अब रिबूट में, तो यहाँ पर रिकवरी को सिलेक्ट कर देंगे। तो मोबाइल फ़ोन हमारा एक बार फिर से रिकवरी में रिबूट होगा। तो, तो अब हम फिर से अपने मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट करेंगे अपने लैपटॉप के साथ। तो लैपटॉप में हम जाएंगे यहाँ दिस पीसी में और मोबाइल फ़ोन की स्टोरेज को ओपन करेंगे और फिर से वो दोनों फाइल्स यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। तो फाइल्स को ट्रांसफ़र करने के बाद दोबारा से इंस्टॉल में जाएंगे और टी डब्ल्यू आर पी में जाएंगे और ये जो Magisk की दूसरी फ़ाइल होगी इसे हमने टैप करना है और यहाँ से स्लाइड करके इसे इंस्टॉल कर देना है।
तो यहाँ पे लिखा आया है डन। अगर आपके यहाँ पर डन के अलावा एक रेड कलर का एरर भी आएगा तो कोई इतनी परेशानी वाली बात नहीं है। तो इसे इंस्टॉल करने के बाद अब हम करेंगे रिबूट सिस्टम। तो अब हमारा मोबाइल फ़ोन एक बार रिबूट हो जाएगा सिस्टम में। तो मोबाइल फ़ोन को ऑन होने में तकरीबन दस मिनट या पाँच मिनट लगेंगे। तो तब तक के लिए मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं मोबाइल फ़ोन ऑन हो चुका है। तो अब हम कर लेंगे मोबाइल फ़ोन की सेटिंग। तो गाइस सेटिंग करने के बाद मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कर लें वाईफाई के साथ। वाईफाई के साथ कनेक्ट करने के बाद बैक आ जाएं, नीचे चले जाएं अबाउट में और सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में चले जाएं, बुलेट नंबर को पाँच बार तेज़ तेज़ से टैप करें, फिर बैक आएँ और फिर से बैक आ जाएं, नीचे चले जाएं डेवलपर ऑप्शन में। तो यहाँ पे देख सकते हैं O E M unlocking option show हो रहा है और ये ऑन है। अगर आपका ये ऑप्शन शो नहीं होता तो तकरीबन पाँच मिनट तक इंतज़ार करें, ये ऑप्शन खुद ही आ जाएगा। यूएसबी डिबगिंग को भी हम ऑन कर लेंगे। इन दोनों ऑप्शंस को ऑन करने के बाद स्लाइड करें और यहाँ पे आपको एक Magisk नाम का ऑप्शन नज़र आएगा। इसे हम सेलेक्ट करेंगे, ओके कर देंगे और अब ये करेगा Magisk को डाउनलोड। और गाइज़ अगर आपके ये ऑप्शन शो नहीं होता तो आप Magisk की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर Magisk को वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके ये Magisk का ऑप्शन शो नहीं होता तो आप इसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो पहले करेंगे Magisk को इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लें। तो यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल फ़ोन रूट हो चुका है और इसे अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है, इन्हें अपडेट मत कीजिएगा। आपका मोबाइल फ़ोन रूट हो चुका है, आप ऐसे ही मोबाइल फ़ोन का रूट चला सकते हैं। तो अगर आपके यहाँ पे Magisk का ऑप्शन शो नहीं होता तो आप आ, सिंपल इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएं, गूगल ओपन करें और गूगल को खोलने के बाद वहाँ पर आप और गूगल ओपन करने के बाद आप सिंपल लिखें Magisk डाउनलोड। तो यहाँ पे आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा, तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा और या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन को रूट कर सकते हो A51 को। तो ये सिर्फ और ये मेथड सिर्फ Android 11 वर्जन में काम करेगा, जैसा कि देख सकते हैं।
यहाँ पर Android 11 version है और ये मेथड Android 11 में बहुत अच्छे से काम करता है। तो आप बहुत ही आसानी के साथ अपने Android 11 version को A51 को रूट कर सकते हो इसी मेथड के थ्रू। तो गाइज़ I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो इसी के साथ अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तो अपना ख्याल रखिएगा।